हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम M A history M H I zero two आधुनिक विश्व का एक शॉर्ट वीडियो की हेल्प से यूनिट सेवन को हम समझने वाले हैं। यूनिट सेवन के अंदर में कौन कौन से चैप्टर्स आते हैं, कौन कौन से टॉपिक हैं, किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और उन क्वेश्चंस का आंसर कैसे लिखेंगे, ये हम इस वीडियो के अंदर में जानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यूनिट सेवन के अंदर में हमें क्रांतियों के बारे में बात करना है। आधुनिक विश्व के अंदर में कौन कौन सी क्रांतियां हुई, ठीक है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। जिसके अंदर में हमारा पहला चैप्टर, चैप्टर नंबर तेईस, फर्स्ट चैप्टर, राजनीतिक क्रांति फ्रांस के बारे में हम बात करते हैं कि फ्रांस के अंदर में जो राजनीतिक क्रांति हुई वो किस प्रकार की थी। तो फ्रांस की क्रांति के नाम से जाना जाता है, फ्रांसीसी क्रांति, फ्रांस की क्रांति को कहते हैं उसे। राजनीतिक क्रांति थी एक प्रकार की, जिसको सत्रह सौ चौरासी में किया गया था। इसका मेन जो मोटिव रहा था अधिकारों की प्राप्ति, ठीक है, जो मजदूर वर्ग था, निम्न वर्ग था, किसान वर्ग था, वो अधिकारों की प्राप्ति के लिए लड़ रहा था, ठीक है, क्रांति कर रहा था। मेनली किस तरह के अधिकार, स्वतंत्रता, समानता, इस तरह के अधिकारों की लड़ाई थी, ठीक है। ये एक निरंकुश शासक के प्रति लड़ाई लड़ी जा रही थी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर पहला क्वेश्चन देखोगे तो फ्रांस की क्रांति क्या है और इसकी उद्देश्य क्या रहे, ठीक है, ये करके बन जाता है, इसकी उपलब्धियां क्या रही हैं, ये ऐसा करके क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। इस तरह से पहला क्वेश्चन बनकर आता है। दूसरा क्वेश्चन इसके अंदर बनता है कि फ्रांस की क्रांति का नई राजनीतिक संस्कृति क्या रहा, राजनीतिक संस्कृति किस प्रकार से रही, राजनीतिक स्वरूप किस प्रकार का रहा, ये यहाँ पर एक दूसरा क्वेश्चन बन जाता है। मतलब राजनीतिक भागीदारी किस प्रकार की रही क्रांति के अंदर में, यहाँ पे क्वेश्चन दूसरा बनता है। तीसरा क्वेश्चन जो कई बार बच्चों ने मुझसे पूछा भी है, स्टूडेंट्स ने जितने भी ऑलमोस्ट व्हाट्सएप ग्रुप से जो जुड़े हुए हैं वो अक्सर पूछ रहे थे, मैंने आंसर भी दिया था, बट थोड़ा सा यहाँ पे आंसर में मैं करेक्शन करना चाहूँगा। जो बच्चे पहले देख चुके हैं वीडियो, एक बार दोबारा देखें। आंसर में करेक्शन ये, तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे बनता है सांस्कृतिक विरासत का, कि जो फ्रांस की क्रांति थी उसकी सांस्कृतिक विरासत क्या है। नॉर्मली अगर जब भी विरासत का क्वेश्चन पूछा जाता है तो क्रांति होने के बाद जो भी चीज़ें बचती हैं उसको हम विरासत के तौर पे देखते हैं, ठीक है, या जो भी चीज़ें मिलती हैं। तो यहाँ पर दो चीज़ें देखी देखी जाती है। पहली चीज़ तो ये देखी गई कि फ्रांस की क्रांति का मेन उद्देश्य रहा अधिकारों की प्राप्ति, ठीक है, स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, इन सब चीज़ों के ऊपर में लड़ा जा रहा था, क्रांति का पूरा विस्तार हुआ, ठीक है, इन सब के नारों के साथ में ही क्रांति को शुरुआत की गई और यही विरासत के तौर पे देखा गया। पहला चीज़ ये। दूसरी चीज़ यहाँ पे ये देखा जाता है कि जैसे ही फ्रांस की क्रांति खत्म हुई तो नए नए कैलेंडर छपने शुरू हुए, नए नए जगहों के नाम रखे जाने लगे, उन चीज़ों की चीज़ों के नाम पर उस तरह से रखा जाने लगा, ठीक है। तो वो एक स्वरूप में परिवर्तन आया। जैसे आप मान के चलो फॉर एग्जांपल आज के समय में बीजेपी गवर्नमेंट, मोदी सरकार वर्क कर रही है केंद्र सरकार के अंदर में, तो ज़्यादातर जो भी योजना है वो अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर चल रही है, ठीक है। अभी आज ही के दिन उन्होंने अटल ब्रिज का शुरुआत किया, ठीक है, जो साबरमती रिवर फ्रंट के ऊपर में बना गुजरात के अंदर में, ठीक है। तो ऑलमोस्ट क्या ज़्यादातर चीज़ें उनके नाम पर रखी जाने लगी। तो सेम चीज़ यहाँ पे देखा गया कि सांस्कृतिक विरासत के अंदर में कैलेंडर की शुरुआत की जाने लगी, अलग अलग चौराहों के नाम रखे जाने लगे, ठीक है, अलग अलग तरह के प्रथाओं की शुरुआत हो गई। तो इस तरीके से क्या था, एक तरह से जो फ्रांसीसी क्रांति का आधार था उसकी शुरुआत, मतलब उसकी एक विरासत के तौर पे देखी जाने लगी, सांस्कृतिक विरासत के तौर पे देखी जाने लगी इन चीज़ों को। तो यहाँ पे हम दो तरीके से इसको आंसर बता सकते हैं, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे एक और चौथा क्वेश्चन भी पूछा जाता है, अगर पूछ लिया तो आप बता सकते हो इसके आंसर कि फ्रांसीसी क्रांति और समाजवादी विचारधारा किस प्रकार से भिन्न है, किस प्रकार से वर्क करते हैं, मतलब फ्रांसीसी क्रांति के अंदर में समाजवादी विचारधारा का क्या रोल रहा, वहाँ पे ये क्वेश्चन आ जाता है। तो आप यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हो समाजवादी विचारधारा को फ्रांसीसी क्रांति के संदर्भ में, ठीक है, समझ में आता है। इस वाले चैप्टर के अंदर में यही चार क्वेश्चन बनते हैं जो इंपॉर्टेंट थे। अब मैं अगले चैप्टर की बात करूँ, चैप्टर नंबर चौबीस, सेकंड चैप्टर हमारा राजनीतिक क्रांति रूस। अगर हम राजनीतिक क्रांति रूस के संदर्भ में देखते हैं तो रूस के अंदर में उन्नीस सौ सत्रह, ठीक है, उन्नीस सौ सत्रह के अंदर में रूसी क्रांति की शुरुआत हुई, जिसको अलग अलग नामों से जाना जाता है, ठीक है। रूसी क्रांति भी कहते हैं, बोल्शेविक क्रांति भी कहते हैं, अक्टूबर की क्रांति भी कहते हैं, अगस्त की क्रांति भी कहते हैं, ठीक है, किसान मजदूरों की क्रांति भी कहते हैं, समाजवादी क्रांति भी कहते हैं। तो बहुत सारे नामों से इसको जाना जाता है, ठीक है। यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है कि समाजवादी क्रांति है क्या, ठीक है, समाजवादी क्रांति है क्या, एक क्वेश्चन ये बनता है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है कि समाजवादी क्रांति रूस में ही क्यों हुआ, और तीसरा क्वेश्चन ये बनता है कि रूसी क्रांति का विरासत क्या है, ठीक है। तीन क्वेश्चन इस वाले चैप्टर के अंदर भी बनते हैं। अब देखो समाजवादी क्रांति है क्या, तो जब हम मतलब सभी वर्गों को समान रूप से देखते हैं, ठीक है, वहाँ पे कोई ऊंच नीच नहीं होता, ठीक है, वहाँ पे निजता का अधिकार खत्म हो जाता है। जो निजता का अधिकार होता है ना कि भाई मेरा अपना पर्सनल धन है, ज़्यादा है, उसका अधिकार खत्म हो जाता है, तो हम उसे समाजवादी व्यवस्था के तौर पे देखते हैं, जहाँ पे सभी का सभी चीज़ों पे समान अधिकार होता है, ठीक है। सिंपल सा डेफिनेशन ये है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये बन जाता है कि भाई समाजवादी विचारधारा रूस में ही क्यों पनपी, भारत में क्यों नहीं, बंगाल में क्यों नहीं, बंगाल सॉरी मान लो किसी और भी देश का ले लो, ब्राज़ील, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, किसी भी देश का ले लो, वहाँ पे क्यों नहीं आई, रूस में ही क्यों, अमेरिका में क्यों नहीं? तो सबसे बड़ा रीज़न ये था कि उनकी परिस्थिति देखो, वहाँ पे रूस के अंदर में जार निकोलस का शासन था, तो बहुत ज़्यादा तानाशाही था, क्रूर था, तो उसके कारण से वहाँ के लोगों के अंदर में वो गुस्सा था मन में, ठीक है। वहाँ पे राजनीतिक परिस्थितियाँ, जो नेता सब उभरे उस टाइम पे, उन्होंने उस तरह का वातावरण बनाया, उस तरह की चीज़ें लोगों के सामने रखी जो लोगों को ज़रूरत लगा, ठीक है। अब लोग पहले से ही परेशान थे, उसके सामने अगर कुछ ऑप्शन मिल रहा है तो हम उसको चुनते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे वो चीज़ें की जाने लगी, ठीक है। साथ साथ में जो जार निकोलस क्या था, वो पूरी तरह से जनता को युद्ध में ढकेल रहा था, तो जनता उससे बचना चाहती थी, उस आगे बढ़ना चाहती थी, तो उन सब चीज़ों के कारण से भी थी, ठीक है। आर्थिक मंदी का दौर था एक तरह से, ठीक है, और आर्थिक मंदी का दौर जैसे देखोगे उन्नीस सौ उनतीस के अंदर में रिसेशन का टाइम पीरियड पूरा चल रहा था। रिसेशन मतलब क्या, महामंदी का पूरा टाइम पीरियड था, ठीक है। और वो ये नहीं कि उन्नीस सौ उनतीस में जाके हुआ, उससे पहले से ही चल रहा था। तो उस समय भी लोगों के मन में था कि भाई हमें कुछ परिवर्तन चाहिए। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, ठीक है, उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह के बीच में, तो वहाँ पे भी ये सारी चीज़ें थी। तो रूस के अंदर में धीरे धीरे घर के अंदर में ही प्रॉब्लम आने लगी, जिसके कारण से वहाँ पे क्रांति हुई, ठीक है, समझ में आता है।
इस तरह से ये वाला जाता है। विरासत क्या रहा, तो किस क्या क्या चीज़ें हमें मिली उसके बाद में, वो आपको एक्सप्लेन करके लिखना है। आप थोड़ा सा पढ़ोगे समझ में आ जाएगा। विरासत मतलब क्या होता है कि जो भी घटना घटा उसके बाद में आपको प्राप्त क्या हुआ, लोगों के सामने क्या मिला, ठीक है, उसको हम विरासत के तौर पे देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगला चैप्टर जो हमारे सेवन यूनिट का आता है, पच्चीसवां चैप्टर नंबर हमारा थर्ड, ज्ञान क्रांति, मुद्रण और सूचना, ठीक है। अब ज्ञान क्रांति है क्या, मतलब ज्ञान क्रांति मतलब क्या, जब प्रिंटिंग सेवाओं का विकास होने लगा, ठीक है, जब तकनीक का विकास होने लगा, नई नई तकनीकों का उपयोग होने लगा, तो उसे हम ज्ञान क्रांति के तौर पे जाने लगे। आज हम क्या कर रहे हैं, बुक से पढ़ते थे, बुक से आज मैं लैपटॉप पे आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, लैपटॉप राइटिंग पैड पे लेकर आपको समझा रहा हूँ। तो ये क्या हुआ, ज्ञान की प्राप्त प्रगति तो हुई ना, ज्ञान ज्ञान की क्रांति तो हुई ना। किसी समय पे जो मेरे पापा या फिर उनके पापा क्या थे, पेड़ों के छालों पे पढ़ते थे, या फिर स्लेट होती थी, स्लेट पे वो लिखते थे। आज मैं राइटिंग पैड पे लिख रहा हूँ, ठीक है। वो स्लेट की कीमत होती थी बीस रुपये, आज मेरी राइटिंग पैड की कीमत है बीस हज़ार। तो ये चीज़ें हैं, परिवर्तन आया, ज्ञान में क्रांति आया, थोड़ा सा बस पैसे का एक्सपेंस लगा और चीज़ों में तकनीक में परिवर्तन आया, मेनली कहने का मतलब ये। तो इस वाले चैप्टर के अंदर में दो क्वेश्चन बनते हैं, तीन क्वेश्चन बनते हैं इंपॉर्टेंट। पहला तो ये, ज्ञान का विकास तकनीक का विकास किस प्रकार से हुआ, ज्ञान और तकनीक का विकास किस प्रकार से हुआ, ज्ञान का विकास तकनीक का विकास किस प्रकार से हुआ। अब दोनों का अगर हम देखते हैं, देखो तकनीक का विकास हो रहा है तभी ज्ञान का विकास हो रहा है, ठीक है, ज्ञान का विकास हो रहा है तभी तकनीक का विकास हो रहा है, मतलब दोनों एक दूसरे क्या है, बेस है, ठीक है। अब पहले के टाइम पे पढ़ने की उतनी ज़्यादा सुविधाएं नहीं होती थी, अब धीरे धीरे हमारे पास सुविधा आ रही है, बुक्स आ रही है, हम अलग अलग तरह की क्लासेस ले सकते हैं, ये चीज़ें ले सकते हैं, वो चीज़ें ले सकते हैं। लेने के लिए बनाया कैसे गया, तो वो ज्ञान की मदद से बनाया गया और ज्ञान की प्राप्ति हो सके उसके लिए बनाया गया, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें, ज्ञान की विकास किस प्रकार से हुआ ये आपको एक्सप्लेन करना है वहाँ पे, ठीक है। आ जाता है कि यूरोप में शिक्षा का विकास किस प्रकार से हुआ, ठीक है। तो यूरोप में एक दशक ऐसा था जहाँ पे शिक्षा देखने के लिए मिल, नहीं मिलती थी, पर जैसे ही ये ज्ञान की क्रांति शुरुआत होती है, मुद्रण और सूचना जैसे प्रसारण चीज़ें आती हैं, सूचना का प्रसारण जैसे अखबार अखबार होता है, आज के समय में एक जगह से दूसरी जगह हर घर में यूज़ होने लगता है अखबार, ठीक है। तो अखबार ये सारे सूचना का माध्यम बना, ठीक है। मुद्रण जो प्रिंटिंग करते हैं, प्रेसिंग प्रिंटिंग होती है, तो वो सारे सूचना का माध्यम बना, क्रांति का माध्यम बना। तो वो किस प्रकार से यूरोप में शिक्षा का विकास हुआ, वो यहाँ पर एक क्वेश्चन बन जाता है। यहाँ पे एक और क्वेश्चन आता है, प्रिंट तकनीक के विकास की अखबारों का उदय। प्रिंट तकनीक का किस प्रकार से विकास हुआ जिसके कारण से अखबारों का उदय होता है। तो प्रिंट तकनीक के अगर विकास की आप बात करते हो तो चौदह सौ पचास के अंदर में प्रिंट तकनीक का विकास यहाँ पे आरंभ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी एक क्वेश्चन बन जाता है। तो तीन क्वेश्चन इस वाले चैप्टर के अंदर में भी आते हैं। चौथा चैप्टर की मैं बात करूं, तकनीकी क्रांति, संचार एवं चिकित्सा। तकनीकी क्रांति क्या है, किस प्रकार से तकनीक में क्रांति आई, उसके बाद संचार और चिकित्सा में किस तरह से परिवर्तन आया, उसको लेकर आता है, यहाँ पे एक क्वेश्चन बन जाता है। तो बीसवीं शताब्दी के दौर में किस प्रकार से विकास हुआ, ठीक है, आ, कितना विकास हुआ, किस प्रकार से विकास हुआ, क्या क्या चीज़ों का विकास हुआ, इसको लेकर एक क्वेश्चन बनता है। और संचार में तकनीकी विकास किस प्रकार से परिवर्तन हुआ, ये यहाँ पर क्वेश्चन बन जाता है। अब संचार की बात करोगे तो पहले लकड़ के नाव होते थे, आज बड़े बड़े टाइटेनिक जितने बड़े शिप हैं, ठीक है। तो ये क्या संचार में परिवर्तन हुआ, ठीक है। पहले क्या होता था कि हेलीकॉप्टर हम चलाते थे कागज़ वाले, आज हमारे पास तेजस और अलग अलग तरह के विमान है, ठीक है, वायु चाहे आप सेना के ले लो चाहे ऐसे ले लो, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, तकनीकी संचार में परिवर्तन आया। चिकित्सा के माध्यम की बात करोगे तो पहले लोग ऐसे नब्स नाड़ी पकड़कर चेक करते थे, आज हमारे पास एक्सरे इसकी मशीन है, ठीक है, अलग अलग तरह की मशीनें, तकनीक है, अलग अलग तरह की चिकित्सा पद्धति का हमने विकास किया। ठीक है, तकनीक के माध्यम से यहाँ पे विकास हुआ, तकनीकी क्रांति के माध्यम से यहाँ पे चिकित्सा के क्षेत्र में विकास हुआ, संचार के क्षेत्र में विकास हुआ। तो ये।